फ्रेंड्स, इस एक पेज में आपको ये जो ढेर सारे नंबर दिखाई दे रहे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये नंबर आपको आज के इस वीडियो में ये समझने में हेल्प करेंगे कि क्यों आपको शोरूम में नई गाड़ी खरीदते समय कुछ बहुत इंपॉर्टेंट सावधानियां जो कि बरतनी चाहिए। Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, किसी भी शोरूम से कोई भी नई गाड़ी खरीदते समय शोरूम में कुछ बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, और जो जानकारी आज के इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा वो 100% आपके काम में आएगा, क्योंकि मेरा जो खुद का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है वो मैं आपके साथ आगे इस वीडियो में शेयर करूंगा। जो बातें शोरूम में मेरे साथ हुई जस्ट वही बातें मैं आपको बताने वाला हूं, क्योंकि रिसेंटली मैं रांची में TVS के एक शोरूम में गया था, वहां पे TVS Ntorq 125 XT edition का ऑन रोड प्राइस क्या चल रहा है वो पता करने के लिए, साथ ही अलग अलग बैंक यहाँ पे फाइनेंस जो कर रही है वो क्या क्या स्कीम दे रही है, EMI क्या होने वाला, डाउन पेमेंट क्या होने वाला, ये सब मैं पता करने गया था। और शोरूम में बैठ के मैंने चार अलग अलग बैंक का जो स्कीम है वो लिया था। मैंने चार बैंक में HDB, जो इंडसइंड बैंक हो गया, एक्सिस बैंक हो गया, टाटा कैपिटल हो गया, इन सब का फाइनेंशियल स्कीम को समझा और जो डेटा मेरे सामने आया है, जो बातें उन्होंने बताई और जो मुझे डिफरेंस दिखाई दिया वो बहुत ज़्यादा शॉकिंग है। इसलिए मैं ये वीडियो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ताकि आपको इसके बारे में अच्छी जानकारी होनी चाहिए, खास करके वैसे लोग जो कि नई गाड़ी को फिनांस में EMI पे लोन पे लेते हैं, और खास करके वैसे लोग जिन्हें जो हमारा बैंकिंग टर्म है, इंटरेस्ट रेट हो गया, टेन्योर क्या है, डाउन पेमेंट, EMI स्कीम, इन सब का बहुत अच्छी जानकारी नहीं है, और वैसे लोग जो थोड़ा कम पढ़े लिखे होते हैं और इसके बारे में बहुत ज़्यादा नहीं जानते, इन सब के लिए आज के इस वीडियो में जो जानकारी मैं आपके साथ शेयर करूंगा वो आपके काम में आएंगे। जस्ट आप थोड़ा सब्र रखते हुए इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, क्योंकि अगर आप वीडियो को आधा में छोड़ के चले जाओगे तो वीडियो बनाने का जो मकसद, जिस वजह से मैं ये वीडियो बना रहा हूं, वो तभी क्लियर हो पाएगा जब आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो पूरा इस वीडियो को जरूर से देखें, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले। अब फ्रेंड देखो, सबसे पहले मैंने क्या किया, मैं आपको बताना चाहूंगा कि शोरूम में मैंने वहां पे दो कंडीशन रखा। पहला कंडीशन मैंने बैंक वालों को यह बताया कि भाई मैं चालीस हजार के आसपास का डाउन पेमेंट करूंगा और जो मुझे EMI स्कीम चाहिए वो 12 महीने या फिर 18 महीने के लिए चाहिए। आप मुझे बताओ कि आपके बैंक के इंटरेस्ट के हिसाब से मुझे कितना EMI देना होगा और डाउन पेमेंट कितना आएगा। मैंने दूसरा कंडीशन ये भी रखा कि मैं चालीस हज़ार की जगह मैं अस्सी हज़ार तक भी डाउन पेमेंट करने के लिए तैयार हूं, लेकिन आप मुझे स्कीम वही बताओ 12 महीने में और 18 महीने में मुझे कितना इंटरेस्ट देने होगा। लेकिन इंटरेस्टिंग बात क्या आप समझो, जैसे ही मैंने जो सेल्समैन को ये बात बताया तो सबसे पहले उसने HDB जो बैंक है वहां के उसके बंदे को मेरे पास भेजा और उसने मुझे क्या स्कीम बताया, पहले आप उस स्कीम को समझो, फिर मैं आपको आगे की बातें बताऊंगा। फ्रेंड्स अब देखो आप, ये है ओरिजिनल कॉपी HDB bank, यहाँ पर आप देखो एक्सिस बैंक, यहाँ पे आप देखो टाटा कैपिटल, यहाँ पे आप देखो इंडसइंड बैंक। यहाँ पर उन बंदों ने खुद से ये सब कुछ लिखा है, ठीक है। लेकिन मैंने इन्हें क्या किया कि थोड़ा फेयर कर दिया है ताकि सब कुछ आपको अच्छी तरह से समझ में आए। इस वाले कॉपी को मैं थोड़ा साइड कर देता हूँ और यहाँ पे हम लोग इस पर ध्यान देते हैं, ठीक है। तो देखिए शोरूम की तरफ से मुझे बताया गया कि जो TVS Ntorq 125 XT है इसका जो ऑन रोड प्राइस है वो है एक लाख छब्बीस हज़ार छः सौ ग्यारह। यहाँ पे प्रोसेसिंग फीस भी पाँच सौ रुपये है और इसके अलावा जो भी आर टी ओ, इंश्योरेंस, ये सब कुछ यहाँ पे जुड़ा हुआ है। यानी कि scooter पर जो मुझे फिनांस चाहिए था वो था अमाउंट यहाँ पे एक लाख छब्बीस हज़ार छः सौ ग्यारह, ठीक है। अब आप देखो सबसे पहले तो आया HDB का बंदा। अब इसने मुझे बताया कि सबसे पहले देखिए सर, अगर आप डाउन पेमेंट अस्सी हज़ार के आसपास करना चाह रहे हो तो आपको उन्यासी हज़ार तीन सौ साठ रुपये देने होंगे और जो EMI आपका होगा वो होगा छः हज़ार बिरासी रुपये बारह महीने के लिए। तो टोटल अमाउंट जो मुझे पे करना था वो था एक लाख बावन हज़ार तीन सौ चौवालीस। और इससे अगर हम लोग इंटरेस्ट या डिफरेंस करें तो आप देख सकते हो कि डिफरेंस आ रहा है पच्चीस हज़ार सात सौ तैंतीस। उसने मुझे जो चालीस हज़ार मैंने बताया था तो चालीस हज़ार के आसपास उन्होंने बताया कि डीपी आपको डाउन पेमेंट करना होगा इकतालीस हज़ार बारह रुपये, EMI आएगा पाँच हज़ार नौ सौ छियासठ रुपये का, अट्ठारह महीने का EMI आपको देना होगा। टोटल अमाउंट हो जाएगा एक लाख अड़तालीस हज़ार चार सौ रुपये और जो डिफरेंस आ रहा था वो था इक्कीस हज़ार सात सौ नवासी रुपये मुझे ज़्यादा पेमेंट करना था। तो ये तो उन्होंने बताया HDB वाले बंदे ने। अब फ्रेंड्स HDB financial services के बंदे ने जो मुझे स्कीम बताया वो तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन अब आता है मेन इंटरेस्टिंग पार्ट और अब आपको जो डिफरेंस है वो समझ में आया, क्योंकि उसके बाद मेरे पास जो एक्सिस बैंक का बंदा है वो आया। लेकिन वेट, ऐसा नहीं कि वो बंदा खुद से चल के आया। मैंने जो सेल्समैन था वहाँ पे उसे ये कहा कि ठीक है HDB का प्लान तो आपने बता दिया, आप ये बताओ कि कोई और बैंक का बंदा यहाँ पे अवेलेबल है, आप किसी और बैंक में डील करते हो कि नहीं करते हो। तो उसने कहा कि सर और भी बहुत सारे बैंक हैं, मैं आपको एक्सिस बैंक का बंदा जो है वो भेज देता हूँ। फिर वो बंदा मेरे पास आया। लेकिन यहाँ पर आप ये भी समझो कि मैक्सिमम लोग तो यहीं पे गलती कर देते हैं, खास करके वो लोग जो कम जानकार होते हैं। वो लोग क्या करते हैं कि शोरूम में जाते हैं, गाड़ी तो पहले से पसंद रहती है, गाड़ी को पसंद कर लिया और उसके बाद बैठ जाते हैं। एक कोई भी बैंक का जो है वो बंदा आके बैठ जाता है और वो पूछता है कि सर आप डाउन पेमेंट कितना करोगे, हाँ तो मैं डाउन पेमेंट इतना कर दूंगा। उसके बाद वो स्कीम बताने लगता है कि सर बारह महीने में इतना EMI लगेगा, चौबीस महीने में इतना EMI, छत्तीस महीने अड़तालीस महीने में इतना EMI लगेगा, इतना इंटरेस्ट लगेगा। वो सारी बातें वो उसको बताने लगता है। और फिर बहुत से लोग क्या करते हैं कि जो भी उन्हें बेस्ट लगता है वो उसे चुन लेते हैं। यहीं पे तो गलती हो जाती है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि पहले आप समझ लो कि जो एक्सिस बैंक का बंदा है उसने मुझे क्या डिटेल बताया, क्या स्कीम बताया, पहले आप वो देख लो। अब देखो HDB के बाद मेरे पास आया एक्सिस बैंक का बंदा, उसने क्या मुझे स्कीम बताया ये समझो, आपको सारा डिफरेंस यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा। उसने बोला कि अगर अस्सी हज़ार के आसपास डाउन पेमेंट करना तो देखो डाउन पेमेंट आपका आएगा अस्सी हज़ार दो सौ नब्बे रुपये, बारह महीने के लिए जो EMI था वो था चार हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपये, अट्ठारह महीने के लिए था बत्तीस सौ चार रुपये, ठीक है। और जब बारह महीने के लिए अगर मैं अस्सी डाउन पेमेंट करता हूँ तो यहाँ पे मुझे जो डिफरेंस आ रहा था मेन जो प्राइस है इसके साथ वो आ रहा था आठ हज़ार छः सौ तीन रुपये और यहाँ पे आप देखो ग्यारह हज़ार तीन सौ इक्यावन रुपये मुझे ज़्यादा देना था। कंडीशन टू में आप साफ यहाँ पे देख रहे हो कि डाउन पेमेंट उसने मुझे कहा एक्सिस बैंक वाले बंदे ने इकतालीस हज़ार दो सौ नब्बे रुपए। EMI का स्कीम अभी आपके सामने आप खुद भी देख रहे हो और जो प्राइस डिफरेंस आ रहा है वो भी देख सक रहे हो। लेकिन यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात क्या, आप यहाँ पे बहुत गौर से देखें कि देखो HDB वाले ने मुझे बताया था कि डाउन पेमेंट करीब अस्सी हज़ार, इसने मुझे कहा करीब अस्सी हज़ार, ठीक है। बारह महीने इसने कहा छह हज़ार बिरासी रुपए, इसने कहा चार हज़ार पाँच सौ सतहत्तर रुपए। अब डिफरेंस कितना आ रहा है कि इसमें HDB में मुझे पच्चीस हज़ार सात सौ तैंतीस रुपए इंटरेस्ट देना पड़ता और यहाँ पे आप देखो सिर्फ और सिर्फ आठ हज़ार छह सौ तीन रुपये मुझे इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो ये देखो सिंपली दो बैंक में ही इतने ज़्यादा डिफरेंस आप देख सकते हो, बाकी के अमाउंट का भी डिफरेंस आप साफ साफ यहाँ पे देख रहे हो। इसके अलावा मैं आपको ये भी कॉपी दिखाना चाहूंगा, यहाँ पे देखो टाटा कैपिटल वाले भी ने मुझे बताया था कि भाई अस्सी हज़ार तीन सौ ग्यारह रुपये डाउन पेमेंट करो और EMI बारह अठारह महीने के लिए इतना रहेगा, चालीस हज़ार सात सौ छियासी रुपये डाउन पेमेंट करो। यहाँ पे आप देखो EMI स्कीम आपको इतना दिखाई दे रहा है और इसमें भी, और ये जो पहला वाला था इसमें भी प्राइस डिफरेंस ज़्यादा था, ठीक है। मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा ताकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, आप जस्ट टॉपिक को समझो। इसके बाद इंडसइंड बैंक ने भी साहब मुझे बताया कि डीपी इतना रहेगा, EMI दोनों के लिए इतना रहेगा, तो डीपी रहेगा इकतालीस हज़ार छः सौ ग्यारह, तो EMI रहेगा इतना। तो इन दोनों जो कॉपीज़ है इनमें हमें यही क्लियर हो रहा है कि आप देखो कि एक ही गाड़ी को अलग-अलग बैंक जब बता रहा है स्कीम तो कितने ज़्यादा प्राइस डिफरेंस आ रहा है, इंटरेस्ट कितना ज़्यादा वैरी कर रहा है, और मोस्टली शोरूम में ये आपको देखने को मिलेगा ही। तो फ्रेंड्स एक ही गाड़ी पे सेम डाउन पेमेंट पे कैसे अलग-अलग बैंक का जो स्कीम है, जो इंटरेस्ट रेट है वो चेंज होता है, कैसे सेम डाउन पेमेंट पे EMI चेंज होता है, वो आप समझ गए कि अलग-अलग बैंक में ये अलग-अलग होता है। तो इस वीडियो को बनाने का मकसद यही है कि आपके लिए मेरे पास दो राय है। नंबर वन तो यही कि अगली बार जब आप कोई भी गाड़ी को लोन पे EMI पे खरीदने के लिए शोरूम में जाए तो सबसे पहले आप सेल्समैन को ये कहो कि आप मुझे ये बताओ कि आपका जो शोरूम है यहाँ पे किस किस बैंक से फिनांस हो जाता है। वो आपको बहुत सारे चार पाँच छः आठ दस बैंक का नाम बता देगा। तो थोड़ा सा आप आराम से बैठ जाओ, थोड़ा सब्र रखो और उसके बाद बोलो कि भाई एक एक करके सारे बंदे को भेजो या आप खुद से एक एक करके बुलाओ। और उसके बाद आप क्या करो कि अलग अलग बैंक का जो स्कीम है उसे लो, ठीक है, किसमें इंटरेस्ट कितना लग रहा है, EMI डाउन पेमेंट कितना जा रहा है, आप उसे देखो। और उसके बाद पाँच मिनट रुक के थोड़ा समझ के आप देखो कि कौन सी बैंक जो वो आपको बेस्ट स्कीम आपके पर्टिकुलर bike, scooter, car, दूसरी कोई भी गाड़ी खरीद रहे हो उसके लिए दे रही है। ऐसा नहीं कि मन में सोच के जाओ कि मुझे एचडीबी का लेना, टाटा कैपिटल का लेना है, एक्सिस का लेना, ऐसा बिल्कुल नहीं करे। वहां पे जाके बैठे अलग अलग स्कीम को ले, क्योंकि होता ही है कि अलग अलग गाड़ियों पे अलग अलग कम जो बैंक वगैरह है वो अलग अलग स्कीम देती है पर्टिकुलर टाइम पे। तो आप उसको लो और जो बेस्ट स्कीम आपको मिला आप उससे ही लो। ऐसा नहीं कि सेल्समैन ने जो भी पहला बंदा, जो पहला बैंक आपको सामने भेज दिया आप उसका ही ले लो, ये गलती बिल्कुल नहीं करें, इससे भी आपका बहुत सारा पैसा जो है वो बच जाएगा। साथ ही मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि एक बार जब सब कुछ फिक्स हो जाए कि आप किस बैंक का लेने वाले हो EMI स्कीम वगैरह, उसके बाद थोड़ा सा आप कैलकुलेटर निकाल के जो डाउन पेमेंट है और जो EMI है उसे कैलकुलेट कर लो, डिफरेंस को भी देख लो। कई बार क्या होता है कि बैंक वाले ये बोलते हैं कि सर अगर आप चालीस हज़ार, साठ हज़ार, अस्सी हज़ार इसका डाउन पेमेंट कर दोगे तो आपको ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लगेगा, दस हज़ार, वो परसेंटेज से ज़्यादा वो क्या करते हैं, वो पेमेंट बताते हैं, पैसे में बताते हैं कि दस हज़ार, बीस हज़ार या तीस हज़ार आपका डिपेंड करता है कौन सी गाड़ी ले रहे हो, आपका उतना ही इंटरेस्ट लगेगा। ये गलती बिल्कुल नहीं करें आप। आप डिफरेंस को जब सब कुछ क्लियर हो जाए तो डिफरेंस अमाउंट जो है उसे जरूर से कैलकुलेट कर ले और उसके बाद ही जज करो और उसके बाद ही आप उस अपनी गाड़ी जो है उसे लोन पे ले। इन बातों के बारे में बहुत से लोगों को तो पता होता है, लेकिन बहुत सारे लोग इंडिया में ऐसे भी जिन्हें बिल्कुल पता नहीं होता है, बेचारे आते हैं और इस तरह से शोरूम का जो चक्कर है उसमें फंस जाते हैं। कई बार शोरूम में क्या होता है कि अलग-अलग बैंक में उनको फ़ायदा भी अलग-अलग देती है, तो आप इन बातों का ख्याल रखें और अगली बार ये गलती बिल्कुल नहीं करें। अलग-अलग बैंक का जो स्कीम है उसे जरूर से कंपेयर कर ले। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.